ഫുൾ എ പ്ലസിലേക്കുള്ള വഴി ഇനി തനിയെ തുറക്കാം. Subscribe to the ENCLAPS channel, ring the bell button and open success. It's that easy.
नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं? चलो, पिछली कक्षा में हमने टूटा पहिया कविता की कुछ पंक्तियां पढ़ी और समझी भी, है ना? आज की कक्षा में हम आगे की पंक्तियां पढ़ेंगे। तो चलो बच्चों, हम पंक्तियां समझें। मैं रथ का टूटा हुआ पहिया हूँ, लेकिन मुझे फेंको मत। इतिहासों की सामूहिक गति सहसा झूठी पड़ जाने पर क्या जाने सच्चाई टूटे हुए पहिए का आश्रय ले। बच्चों, कवि यहाँ क्या कहते हैं? हाँ, मैं रथ का टूटा हुआ पहिया हूँ, लेकिन मुझे फेंको मत। बच्चों, बालक अभिमन्यु ने महारथियों से मुकाबला करने के लिए किसका सहारा लिया? हाँ, महारथियों से मुकाबला करने के लिए टूटे पहिए का सहारा लिया। बच्चों, इतिहास की सामूहिक गति सहसा झूठी पड़ जाने पर क्या जाने सच्चाई टूटे हुए पहियों का आश्रय ले। कवि इन पंक्तियों में क्या कहना चाहते हैं? यहाँ चक्रव्यूह समस्याओं का प्रतीक है। बदलती हुई सामूहिक गति अधर्म की ओर हो जाए तो सत्य का पक्ष टूटे पहिए का भी सहारा लेने के लिए विवश हो जाता है। कवि कहते हैं कि अंत में विजय धर्म की ही होती है। अधर्म के विरुद्ध लड़ने वालों को कहीं से सहारा मिल जाएगा, इसीलिए हम कवि की राय में सत्य और धर्म का पालन करेंगे। बच्चों, टूटा पहिया आधुनिक संदर्भ में कहाँ तक प्रासंगिक है? हाँ, इस कविता का पात्र अभिमन्यु अधर्म से लड़ने वाले मानव का प्रतीक है। और चक्रव्यूह किसका प्रतीक है? हाँ, चक्रव्यूह वर्तमान जीवन के समस्याओं का प्रतीक है। आधुनिक संदर्भ में समाज के बड़े-बड़े लोग भोले भाले आम आदमी का शोषण करते हैं। उस समय लघु मानव टूटे पहिए के समान आम आदमी की रक्षा के लिए आएगा। बच्चों, इस कविता में से आशय वाली पंक्तियां चुनकर लिखें। उदाहरण के लिए देखें, सत्य का पक्ष टूटे हुए पहियों का सहारा ले सकता है। बच्चों, क्या होगी पंक्तियां? हाँ, सच्चाई टूटे पहिए का आश्रय ले। बच्चों, इसी तरह बदलते हुए सामूहिक गति अधर्म की ओर हो जाए तो सत्य का पक्ष टूटे पहिए का भी सहारा लेने के लिए विवश हो जाता है। बच्चों, इस आशय वाले पंक्तियां को कविता में से चुनकर लिखने की कोशिश करें। आगे बढ़ें।
बच्चों, इस कविता में अनेक बिंबों और प्रतीकों का प्रयोग किया है, है ना? क्या आप लोग बिंब और प्रतीक के बारे में जानते हैं? बच्चों, इस विषय पर चर्चा हम अगली कक्षा में करेंगे।
മൂന്ന് ലക്ഷത്തിലേറെ വരുന്ന ചോദ്യോത്തരങ്ങൾ ഏറ്റവും കുറഞ്ഞ ചിലവിൽ സ്വന്തമാക്കുവാൻ ഉടൻ തന്നെ ഡൗൺലോഡ് ചെയ്യൂ ENCLAPS the learning app.